दोस्तों, सही और सटीक जानकारी के लिए Arush Fundamentals में आप सभी का स्वागत है। मध्य प्रदेश शासन के द्वारा जो बिजली उपभोक्ताओं के लिए समाधान योजना लाई थी, उसमें मैंने एक वीडियो बनाया था और आप लोगों ने उसको बहुत देखा। तो उसमें मैंने बताया था जो आवेदन की अंतिम तिथि बढ़ने ही वाली है। तो पहले जो 15 दिसंबर की तिथि थी, 15 दिसंबर तक अप्लाई करने की, तो उसको अब बढ़ा के इकतीस जनवरी तक कर दिया है। तो अब आपके पास मौका है, ये मौका मत छोड़िए। ये मौका अगर आप छोड़ेंगे तो हो सकता है आगे ना बढ़े। तो ये समाधान उपभोक्ता जो है एक किलोवाट तक के घरेलू उपभोक्ताओं के लिए ही थी। तो इसमें देखिए चार तारीख के डेट पे मध्य प्रदेश शासन के द्वारा ये पत्र निकाला गया इसके डेट एक्सटेंशन का, और अब इंडिविजुअल जो है सारे क्षेत्र वो लोग भी अपना लेटर निकाल दिया है। ये मध्य प्रदेश के पूर्व क्षेत्र का लेटर है। इसमें देखिए, इसमें ये लिखा गया है जो इसमें अंतिम तिथि इकतीस एक दो हज़ार बाईस तक बढ़ाई जाती है। तो देखिए देखिए जिन लोगों को ये नोटिस आ गया है एक किलोवाट घरेलू उपभोक्ताओं के लिए बिजली कंपनी से आ गई थी, और इसमें ये लिखा गया था जो कोरोना महामारी के दृष्टिगत एक किलोवाट तक संयोजित भार वाले के घरेलू उपभोक्ताओं के विद्युत देयकों की दिनांक 31 अगस्त 2020 तक की स्थिति में आस्थगित की गई राशि में भुगतान देने में राहत के उद्देश्य से राज्य शासन के द्वारा समाधान योजना लागू की जा चुकी है। अर्थात जो लोग एलिजिबल हैं इसके लिए उसको पहले ही बिजली कंपनी के द्वारा ये नोटिस दिया जा चुका है और उसमें मूल बकाया राशि, अधिभार राशि, कुल राशि दिया गया है और उसमें यह भी बताया गया है जो दो आपके पास ऑप्शन है चुनने का, जो ऑप्शन आप चुनेंगे उसी के अनुसार आपको जमा करना पड़ेगा बिल। और देखिए समाधान योजना का आवेदन पत्र भी आपको मिल जाएंगे, मीटर रीडर के पास मिल जाएंगे और आप लोकल ऑफिस से भी आप ले सकते हैं, आप किसी से भी ले सकते हैं, हर जगह है। सहायक यंत्री, कनिष्ठ यंत्री जो लाइनमैन है उससे भी आप ले सकते हैं और ये फॉर्म भर के दे सकते हैं। आप ऑनलाइन भी आवेदन कर सकते हैं। तो पिछला वीडियो अगर आप देखेंगे मैंने कैसे आवेदन करना है, क्या करना है, मैंने डिटेल में बताया है। मैं डिस्क्रिप्शन में भी इसका लिंक डाल दूंगा और दाएं तरफ ऊपर आई बटन पे भी आप क्लिक करके देख सकते हैं सब कुछ। तो इस आवेदन में बड़ा ही आसान है, आप अपना सारा डिटेल लिख देंगे, कनेक्शन का नाम, मोबाइल नंबर, तहसील, ये सब लिख देंगे और इकतीस आठ दो हज़ार बीस तक का जो आपको नोटिस दिया गया है उसके अनुसार कोई एक विकल्प चुन लेंगे। और दोनों विकल्प देखिए, विकल्प अ है और विकल्प ब है, तो दोनों ही विकल्प में आपको हंड्रेड परसेंट अधिभार में आपको छूट मिलेगी। अर्थात जो भी लेट पेमेंट सरचार्ज है, एल पी एस सी जो लगा रहता था, वो 31 अगस्त 2020 तक जितना भी लगा हुआ है वो कम्प्लीटली छूट है। इसके अलावा इसके अलावा अगर आप ऑप्शन ए चुनते हैं तो उसमें आपको एक मुफ्त जमा करना पड़ेगा, बाकी जो मूल राशि रही। मान लीजिए किसी का मूल राशि बारह हज़ार रुपये है और उसमें मान लीजिए पाँच हज़ार रुपया उसका एल पी एस सी है, तो कोई एक योजना आप चुन लीजिए, क्योंकि कोई एक योजना अगर आप चुनेंगे तो ये एल पी एस सी जो है लेट पेमेंट सरचार्ज वो तो कम्प्लीटली माफ़ हो जाएगी। अब बचा बारह हज़ार रुपये जो कि मूल राशि है, तो अगर आप ऑप्शन ए चुनेंगे, ऑप्शन ओ, तो इसमें आपको सिक्सटी परसेंट ही देना पड़ेगा, अर्थात आपको बहत्तर सौ रुपये ही जमा करना पड़ेगा, लेकिन एक मुश्त आपको जमा करना पड़ेगा। अगर आप एक मुश्त नहीं जमा करना चाहते हैं तो आप ऑप्शन बी चुने, इसमें मासिक छः समान किस्त में आपको जमा करना पड़ेगा और इसमें पचहत्तर परसेंट राशि जमा करनी पड़ेगी, अर्थात बारह हज़ार का पचहत्तर परसेंट हो गया नौ हज़ार रुपया जमा करना पड़ेगा। तो मान लीजिए देखिए आपको कितना फ़ायदा हो रहा है। आप निश्चित रूप से चुन लीजिए, क्योंकि अगर आप नहीं चुनेंगे तो आपका जो भी बकाया स्थगित किया गया है, इस केस में देखिए बारह पाँच मान लीजिए सत्रह हज़ार जो स्थगित किया गया है ये आपके अगले विपत्र में जोड़ के आ जाएगा। लेकिन अगर आप चुन लेंगे ये ऑप्शन, तो चुन लेने के बाद आप जैसा विकल्प चुनेंगे उसी विकल्प के अनुसार आपके विपत्र में आएगा। आप, आप उसको काउंटर पे जमा कर दीजिए या आप ऑनलाइन भी जमा कर सकते हैं। तो कैसे अप्लाई करेंगे और क्या-क्या विवरण है मैंने पिछले वीडियो में बताया था, आप एक बार जाके ज़रूर वो वीडियो देख लीजिए, बहुत ही आसानी से आप समझ जाएंगे। और बहुत बहुत शुक्रिया आपको देखने के लिए। और हाँ, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए, क्योंकि इसमें मीटर का सारा वीडियो है, किस तरह आप मीटर रीडिंग देख सकते हैं, मीटर फास्ट क्यों चलता है, विपत्र से संबंधी मैंने बहुत कुछ बताया है, बिजली का क्या रेट है, ये सभी मैंने बताया है। बहुत बहुत धन्यवाद।